सामान हिंदी की फ्रेंट इस महत्पूर क्लास में मैं मुकेत आप सभी का स्वागत करताव फ्रेंट फटा फट जुड़े वीडियो को सभी साथी तो सेयर करिएगा यह क्लास आज की आगामी सभी परिछाओं के दिश्टी कौर से बेहद महत्पूर क्लास है इसलिए मैं आसा क करताव का सभी लोग सेयर करेंगे क्योंकि आगामी जितनी भी परिछाएं होनी वाली है यह दि उनमें सामान हिंदी पूछा जाएगा तो आपको निश्चिर तो इस क्लास में 100% मदद मिलने वाली है तो चलिए फ्रेंट क्लास को प्रादम कर रहे हैं आप सभी लोग यह से है कि पैदा करतित परिच्छा में इसलिए ध्यान देंगे आप सभी लोग थोड़ा सा ध्यान देना है अच्छे ते करना है कासी की असधि किस की रचना है क्या जवाब है कि कमेंट सेक्तर में जाईए और सभी सात्री जल्द किया का सी की अस्ति की रचना के वालें पूछ किसकी रचना है कि पड़ा पड़ा एंसर कमेंट करेंगे जल्दी जल्दी एंसर करिएगा जैसे जैसे आपने जुड़ता भी साथी वीडियों को शेयर किसे रहेंगे तो आते हम याद करने में आपको आसानी हो जाएगी जी हाँ कासी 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 नातिंग बिल्कुत सिंपलता है आप आसानी से याद कर सकते हैं आई होप आपको कन्फूजन नहीं होगी अगले कोश्चन के दिवात करेंगे तो तेजो मै का सही संदी विक्षेट क्या है तेज प्लस ओ मैं तेजा प्लस अ मैं तेज प्लस म में या तीजो फ्लस में बिलकुष सिंपल सा कोस्चन हो तीजो मैं में प्रण बिलकुष ही जबाब है कौन साyan इस question का बिल्कुल सही जबाब है, जी हाँ, पटाबड बताईएगा, तेज प्लस O मैं, तेज है प्लस A मैं, तेज है प्लस A मैं, तेज प्लस A मैं, पटाबड answer कमेंट करिएगा, जल्दी से comment section में छाप दीजिए answer, पटाबड, चलिए, ए, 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 answer A रहा है कुछ लोग का, जी हाँ, तेज है प्लस मैं, इसलिए इसका बिल्कुल सही जबाब हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे अगली question के तरफ, आध्वने क्योंकी मीरा किसे कहा जाता है, जी हाँ, फ्रेंड, किस कवित्री को आध्वने क्योंकी मीरा की शंग्या दी जाती है, आध्वने क्योंकी मी कीड़ा यह काफी बार परिछा में सीर्य तोर से पुछा गया प्रस्म है चलिए एंसर आने आपके प्यार होगे बहुत बढ़ी एंसर आ रहा है बहुत अच्छा बहुत लग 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 रहा है आप लोग पढ़ रहे हैं पिकल्प नंबर एक दराइट एंसर यहां लगे ह आगे बात करेंगे के दिये गए सब्द में हमें अंगना सब्द का जो है अंगना सब्द का समानार्थी सब्द धूड़ना है क्या इस्तरी होगा आंगन होगा पल्लू होगा या गाउं होगा जहां से पहले को पढ़ेंगे अंगना का समानार्थी सब्द हमको धूड़ना ह फटार्ट एंसर कमेंट के बिल्कुछ सिंपल था क्वेश्चन है आई होप किसी का भी गलत नहींगा बहुत बढ़िया फ्रेंड यामा पर उनको 1978 यहां डेट राज रखेंगे किसी तो पुछी नहीं जाती बट आप आइडिया रखेगा कि 1978 पर इन्हें ग्यान पीट का पु किसे दिया गया एंसर कमेंट बताएंगे को यह आपका हो जाएगा रखेंगे आ एंतिम ग्यान पिठ पुरुष्कार किसे दिया गया है आते है को तो जी हां आते हैज इस को पर कि सुरी शॉरी जी आजग यहां यहीं थोड़ा सम्मिश्चत हो गया यहां यह 1902 में धिया थ आगे बात करेंगे अगले कोशिंग की तरफ जल प्राढ पुत्र किस सब्द के अनेकार्थी सब्द है और सथी की सार के तत्यों किया जीवन कि फटा फटा एंसर प्राइए फ्रेंड कोश्चन नबर फाइब के लिए अपने अपने एंसर कमेंट करेंगा पताईए इसका सही जवाब क्या है क्या जैल प्राढ वाई पुत्र के अनेकार्थी सब्द हैं और सदी की शार के तत्यों किया जीवन की चलिए डी एंसर आ रहा जो साथी चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा देंगे जिससे हमारे सारे वीडियो को आपको आसानी से प्राप्त हो जाए चलिए बी और डी एंसर आ रहे हैं तो उसी वो देखते हैं तत्त्त है हमारा सार है और जीवन इसी को दो को लेकर confusion बना आगे बात करेंगे question number six की खिली हुई हवा फिर की सी आई खिली हुई हवा फिर की सी आई चल गई पंक्ती में कौन सा अलंकार है खिली हुई हवा आई फिर की सी चली गई पंक्ती में कौन सा अलंकार है उत्मा है अनप्राश है संभावना या उत्रेक्षा है फड़ा कौन से अलंकार कौन सा अलंकार प्रूसकार किसे दिया गया है कि खीली हुई हवा आई फिर किसी मुस्काई तो देखिए महां वाचक सब दिख रहा है आप लोगो मैंने बताया था कि अलंकार पकड़ने कुछ ट्रिक होते हैं यदि आप उसको अपने दिमाज में कर सेफ कर ल बिख ड़ाएंगे जी यहां यहां पर देखिए से सा सी सरिस समान सी यहां पर देखिए वाचक सब्द आया है जो उप्मा लंकार का वाचक सब्द है इसलिए विकल्प नंबर ए इस परसंद का बिल्कू सही जबाब हो जाए बहुत बढ़िया ए इस राइट एंसर आगे ब करेंगे कि पूर्वी हिंदी बिक्सित होई कहां थे पिशाती अपरंते अर्ध मागई अपरंते शौर्टेनी अपरंते या मागई अपरंते चलिए कि जल्दी जल्दी कोश्चिन नमर सेवन के लिए अंसर करेंगे चलिए सी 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 भी अंसर आ गया है चलिए तो इसका दिकी जवाब सी नहीं होगा फ्रेंड वालक का गलत जवाब है पूर्वी हिंदी बिक्सित होई फ्रेंड आर्ध मागदे से बिकल्प नंबर बी देराइ इसका पूर्वी हिंदी बिक्सित होई आपके अर्ध मागदे से बिकल्प नंबर बी का जवाब है आगे बात करें कोश्चन नमर एट की किस क्रब में बित मुखी स्वर नहीं है आ-उ- ओ- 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 आ-ु- किस में बित मुखी स्वर प्रेयोक्त नहीं हुआ है आंसर कमेंड क नहीं हुगा है, आ, उ, ओ, आ, जी हाँ, फटा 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 आए फ्रेंड, कुस्चिन नमबर एट के लिए एंसर कमेंट से तरी मिठाई करिए, ए, चरिए, ए एंसर नाने प्रारण हो चुके हैं, पहुल पड़ियां, पहुल पड़ियां, ए दराइट एंसर, ए इस प्रंद क बिकल्प नमबर ए, इसलिए इसका बिकल्ब सही जवाब हो जाएगा, आगे निम्लिकित में से किश वाक میں मादन गोपाल को अखै रहा है किस में आ की वाक्य में अकर्मक्रिया प्रिट वहीद को रिखते हैं। मुच्ग स्थी में और टूर स BBC की अंसर क्योंत के लिए पड़ा by दिच्छ smith करिएगा। तब आपकी सारी डिवांदें पूरी होगी, जब आपकी संख्या बढ़ेगी, जितना ओभी चीज़ आप कहेंगे, Ques prisn की संख्या कहेंगी तो भी बढ़ा जायगा question को भी और लेबर टब किया जाएगा लेकिन आप लोग को वीडियो को share करना है पहले सभी साथे तो पक्षाना है इसलिए जब आप लोग यह काम करेंगे तो आपकी भी सारी दिवान पूरी होंगी question टब भी होंगे, question की शंख्या भी बढ़ेगी और भी सारे परिवर्तन होंगे नवींता आप लाएंगे तो नवींता यहां से भी आपको मिलेगी चलिए, question number 9 के लिए answer आने परादम चुके C और B भी answer आ रहा है कुछ लोग का उस लोग D भी answer कमेंट कर रहे हैं तो यह सीजी दी बात है देखिए रहे कि एक अकर्मक क्रिया प्रियुक्त हुई है जिहां अकर्मक क्रिया प्रियुक्त हुई है तो पहरा देखिए ग्यहूं पिस रहा है मैं बालक को जगवाता हूँ मदर्म गोपाल हत रहा है मदर्म गोपाल हत रहा है चलिए, B कमेंट कर रहे हैं स्चीवी कमण कर रहेरा है कि अकर्मक क्रिया प्र coinc cent होई एकर्मक चींहें कि विधकल्प नंबर 10 गरुट एडर अ थेस्में विकल्प नंबर 11 प्रस्का बिकल्कु 사ही जवाब हे कि यह कुछ विध सिर्वा है इसमीं आकर्मक प्रस्चेल में पेश्टित की सुध्य उत्रावस्था है घरिचिता अब देखिए यहाँ पर आपका टीन होता है एक होताıld साधान होता है innovatorした होता है जात्य फेर क्रिंद आप दंड़ कोक्रियार फ्रम के लिए जिया घनिष्टतर इस प्रसंतर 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 इस प्रसं किसी कार को किसार की विशेख उपचछा कर किसी अनेकार में लग जयाना उद्येच की प्राप्थ इंच्ट हो retrouve है हर बजन को क्योंप क्यों सतनुंत चीयद में काता benefit में किसी अननेकार में होता है सबीन क्या भी वाद किस ने कह था ? के वाद की शंगय किशन के दिती ही कोसें नबर 13 थोड़ा तक कोसें ध्यांद एंसरी कमेंट करेंगे चाया वात को प्रतिवीमगात की शन्या किसलिए धिती करेंगे साथी कोसें नबर 13 करेंगे चलिए यह आ रहा है रहा है तो इसका जो सही जुप और भाई विकल्प नम्र सी नंद दुला सोरी राम बिला शर् जी ने चाया वाद को प्रतिविम्वाद की शंग्या दी ती इसलिए विकल्प नंबर सी इस प्रस्मता विल्कुष सही जवाब हो जाएगा इस प्रगार के प्रस्मत अपसर कन्फूजन की स्थिति बनी रहती है तो आप लोग ध्यांद इस प्रस्मत के लिए एंसर कमेंट कर प्राक्रतिक, संस्क्रीट, ब्रजभासा या खड़ी बोली तो बिल्कुष सिंपल ता कोस्टेनर फ्रेंड जहां पर भी सूर्दास का नाम आता है तो तुरंत हम अम सब भी को पता है कि ये ब्रजभासा की एक उत्विष्ट कभी थी तो इनकी ज्यादा तर जो जरतनाय प् जो शही जवाब हो जाएगा सूर्दास नन्धदास की काप रचनाव में में संग्रह है जो भासा पे उउठ हुई है वह है ब्रजभासा आगे बात करें कोश्ट नबर फिफ्टिन की चंद कितने प्रकार के होते हैं चंद कितने प्रकार कोते हैं, दो, तीन, चार्थ, पांच, चंद कितने प्रकार कोते हैं, फ्रेंट, एंसर कमेंट करें बताएंगे, चंद कितने प्रकार कोते हैं, चलिए, ती, सी, सी, एंसर आगा, चार्थ, यहां विकल्प नबर सी, कमेंट करें, भी भी कमेंट आ रहा है, जल्दी से एंसर बताएंगे question number 15 के लिए सभी सासी फड़ा बड़ comment section में छाप जीजिए answer क्या होगा question number 15 के लिए कि छंद के प्रकार कितने होते हैं छंद के कितने प्रकार होते हैं सभी जाती जितने भी लोग live इसे में देख रहे हैं सभी लोग प्रते question के लिए अपने answer comment section में टाइब करिएगा क्योंगी आप सभी के answer जरूरी हैं इसी से तो आप सभी लोग अपने score को मैच कर आप कि कितने question आपने सही attempt की है चलिए सभी लोग answer आ रहे हैं काफी लोग के तो confusion भड़ा इस प्रकार होते हैं इसको याद रखिएगा पूछा जा सकता है आपके आगे बात करेंगे दोहा जियां दोहे और रोले को करम में मिलाने पर कौन ता चंद बनता है हरीगीतिका कुंडलिया शवया और वहरवे बताएंगे दोहा और रोला चंद को यह आपस में आप मिला देते हैं तो किस प्रकार के चंद की निसकत्ति होती है एंसर कमेंट करेंगे चार आपके हरीगीतिका कुंडलिया सवया और वहरवे फटापड एंसर कमेंट करेंगे कोश्चन नमबर 16 के लिए बिल्कुल इंपोर्टन कोश्चन है काथी बार परिश्चा में सीज़े चोँछ लिया गया है तो आप लोग को धान रखना है कि दोह ठडड़ वाड़ो का प्रियोग संबंद काब के किस गुड़ से है माधूरे से है ओज से है प्रसाथ या इनमें से कोई नहीं है जल्दी से बताईएगा कुस्चन नमर 17 के लिए एंसर कमेंट करिएगा चलिए ए ए बी एंसर आ रहा है चलिए तो ए एंसर कमेंट करें साथि सबी लोग एंसर कमेंट करिएगा अगे बढ़ेंगे हम तो इसका जो आफ्रड़ वाड़ आपके है वह काब की ओज किस ठीडि में आते है वी इसका अब्धर को सही जबाब हो जाएगा कोश्चे नबर 18 है कि निम लिखित में से कौन सा वाक मिश्रवाक है कौन सा वाक है मिश्रवाक है चोर को देकर शिपाही पकड़ने दोड़ा नेता जी भातर देकर चले गएं सेट जानता है कि नौकर इमांदार है बेली नहीं थी इसलिए अंधेरा था बिल्कुत सिंपल सा क अधिक वाक होता है कि यहां पर देखिए आपक पाचान का जो सब्द जूड़ा है यहां पर यह बताता है कि यहां पर यह सहियुक्त वाक है इसलिए विकल्प नंबर 16 का विलोम सब्द है स्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष आगे सामान वर्तमान का उधारण है तीता बाजार जाती होगी राम ने समाचार पत्र पढ़ा वर्ता हो रही थी वहां कलकस्ता जाता है तो परजेंट इंडिफिनिट टेंस का एक्जांपल पुछा जा रहा है अंग्रेजी में बताने पर चीजें सरल हो जाती है तो यह लोग आपके सराहेंगे इतने पहलं से एक्जांपल पर एक्जांपल यहां पर तौ lige आपके स्था-वर्तउस होते हैं और यहां है रही आखर C bras उसके और रहाए raw यह रही में कि आई켜्था तो सिंब्ल तरफाहागे ऐं तो आपके परेजन का यहां पर दिखें कि प्याक्रण के दिश्टी से प्रेम सब्द का क्या प्रेम सब्द क्या है भाव आचक संग्या है विसेश्चन है क्रिया है अब्या है अब्या है व्याक्रण के दिश्टी से प्रेम किस प्रकार का आपका शब्द है भाव आचक संग्या है विसेश्चन है क्रिया है अब्या ह रहें प्रेंड यहां बिल्कुल आचक संग्या क्योंकि प्रेम एक भाव होता है इसका प्रयोग हम भावावाचक के रूप में करते हैं इसलिए विकल्प नंबर इसका विल्कुल सभी जवाव हो जाए एक देर राइट एंसर संकर सब्द question number 22 है आपका संकर सब्द का आर्थ है संकर सब्द का आर्थ होता है तस्थम, तद्भव, विदेशी या दो भातावती मिलकर बना सब्द देखें संकर का मतलब होता है friend कि जहाँ पर दो चीजों जी मिलकर बना मतलब होता है मिलकर बनने वाला जो सब्द होता है जासे अलग-अलग सब्द है मिला कर एक सब्द बना है इसलिए यहापका विकल्प NBD ल को सेज़वाब हो जाएगा कि रेल गाड़ी जैसे की एक्ज़ामपल आप जानते हैं वो आपका सब्द है आगे बात करेंगे पाक साला किस प्रकार का सब्द है रूड है योगी योगरूड है या इन में से कोई नहीं पाक साला किस प्रकार का सब्द है कुछ निबर 23 के लिए अंसर कमेंड करियेगा पाक साला किस प्रकार की का सब्द है आपका जल्दी से बताएंगे पाक साला 23 के लिए अंसर कमेंट करिएगा पाक साला चलिए C अंसर आरा है योग रुड़ नहीं है फ्रेंड पाक साला योगिक सब्द आपका फ्रेंड पाक प्लस चाला है जी हाँ पाक साला बिकल्प नमबर पात साला आपका योगिक सब्द है यह आपका योगिक सब्द है किस सब्द में उफसर्ग नहीं है किस सब्द में उफसर्ग प्रियुक्त नहीं हुआ है कमेंट करके बताएंगे किस सब्द में उफसर्ग नहीं जुड़ा हुआ है अपवाज जुड़ा हुआ है पराज ईुड़ा हुआ है वोड़ना में उखको प्रभाह के प्राज उड़ा हँआ है तो यहां पर अगा क्या Stack दिए है तो यह आपका मोल साथ बच्चे गाई नहीं, यह आपका निर्थे साथ दो जाएगा, इसलिए यहाँ पर यह हमारा सही जवाब है, उड़ना में O आपका प्रत्य नहीं है, इसलिए D is the right answer, आगे बात करेंगे ब्रजबुली के नाम से जाना जाता है, किस बाता को, वंजाबी को, मराठी को, गुजराती को या पुरानी बांगला को, कित भाता को ब्रजबुली भाता के रुप में जाना जाता है, चलिए, question number 25 ले answer comment करिएगा, कि ब्रजबुली भाता के नाम से किसे जाना जाता है, चलिए, answer आ रहा है, B, D, चिहां, ब्रजबुली भाता के रुमें फ कि प्रकार का सब्द है इस त्री लिंग है पुलिंग है न पुलिंग है उभ्यmam decreasing है कि अ peace के दिश्टी कोण दुए ठी आपका किस प्रकार का शब्ड है कि दृति प्रकार का सब्द्रcej फ् पढ़ेगा जांस पढ़ना पढ़ेगा और प्रैक्टिस ज्यादा ज्यादा हल करने पढ़ेंगे तभी यह सारी डाउट आपकी क्लियर रोपाएंगे दही जो आपका पुलिंग है इसमें बहुत सारे आपके रूल है आपको नियम है पढ़ना पढ़ेगा उसको रिवीजन कर करते हैं कहाने का मतलब फ्रेंड वाणों की बेवस्तित समूं को हम वडमाला कहते हैं इसलिए विकल्प नंबर डी इसका विल्कुस सही जवाब हो जाएगा रोग पीडित में कौनता समास है करम धार है द्वांद भवरिय तत्पृस रोग पीडित यदि आप इसको तोड़े जाएगा इसलिए विकल्प नंबर डी इसका विल्कुस सही जवाब हो जाएगा आगे बात करेंगे ट्वंटी नाइन कोश्चन की कि निमन्युके तस्तम तब्द का चैन करना है तश्यम सब्द बरात वर्षा हाथी आशू कौन ता यहां पर तश्यम सब्द है फ्रेंड आ यहां पर तश्यम में बाकी सारे आपके तदव निमन्युके तक यहां वर्षा है लोग घड़ वरःप परिस्ट का समूं आचक प्रत्य नहीं है तो देखिए लोग यह समूं आचक है प्रेस आपका सम्मू आचक सब्द नहीं है, इसलिए विकल्प नमबर D इस प्रेस का बिल्कुँ सही जवाब हो जाएगा, D is the right answer, यहाँ पर प्रेस आपका सम्मू आचक प्रत्य नहीं है, इसलिए इस question का जो जवाब होगा, विकल्प नमबर D, तो यह था आज का आपका complete class, I hope आप लोगों ने class को इंजवाय किया होगा, विडियो यहाँ पर समाथ होते हैं, आप तभी लोग अपने इसको कमेंट कर दिजाए, कितने question आपने सही item किये, क्या गल्पती होई, क्या शीखा आपने, सारी चीज़ा आप कमेंट कर सकते हैं, मिलेंगे कल आप से, उन्हें इक लात में, तब तक के लिए बेस्टा प्लप, थैंक्यू, गुडबाई